राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से एक आवश्यक सूचना दिया गया है। नगरपालिका आम चुनाव दो हज़ार बाईस को लेकर के एक महत्वपूर्ण सूचना प्रेषित किया गया है। मुकेश कुमार सिन्हा, सचिव, राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से यह पत्र जारी किया गया है। इस पत्र में आप देख सकते हैं कि जो नगरपालिका का चुनाव है दो हज़ार बाईस, उससे संबंधित मतदान केंद्र पर विभिन्न पद हेतु वोटिंग कंपार्टमेंटल की स्थापना कैसे किया जाना है, उसके संदर्भ में उन्होंने एक पत्र जारी कर दिया है। इस पत्र में साफ तौर से निर्देश दिया गया है कि नगरपालिका आम निर्वाचन दो हज़ार बाईस में कुल तीन पद, जैसा कि वार्ड पार्षद, उप मुख्य पार्षद एवं मुख्य पार्षद का निर्वाचन ई वी एम के माध्यम से कराया जा रहा है। वार्ड पार्षद का सी यू तृतीय मतदान पदाधिकारी पी थ्री ए के पास तथा उप मुख्य पार्षद एवं मुख्य पार्षद का सी यू तृतीय मतदान पदाधिकारी पी थ्री बी के पास रहेगा, जो उनके द्वारा मतदाताओं को विहित रीति से मतदान का प्राधिकार उपलब्ध कराया जाएगा। मतदान कक्ष में प्रवेश करने के पश्चात कोई भी मतदाता सारी प्रक्रियाओं का पालन करते हुए आसानी से अपना वोट डाल सके, इसके लिए आवश्यक है कि मतदान कक्ष में वोटिंग कंपार्टमेंट पदवार एवं उचित तरीका से व्यवस्थित रूप से स्थापित किया जाए, ताकि मतदाता को किसी तरह का भ्रम अथवा परेशानी न हो। साथ ही साथ यह भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि मतदान की गोपनीयता भी भंग नहीं हो। उल्लेखनीय है कि दिनांक बाईस अगस्त दो हज़ार बाईस को जिला पदाधिकारी के साथ हुए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में वोटिंग कंपार्टमेंट के संबंध में विचार विमर्श किया गया था, जिसकी कार्यवाही ज्ञापांक तैंतीस जीरो सात दिनांक तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस से सभी जिलों को प्रेषित की गई है। उसके आलोक में पीठासीन पदाधिकारी मतदान कक्ष में ई वी एम से होकर होने वाले तीन पदों के बी यू को रखने हेतु तीन अलग अलग वोटिंग कंपार्टमेंट निम्नलिखित रूप से स्थापित करना है। आप यहाँ इस चित्र को समझ लीजिए। इस चित्र में साफ तौर से बताया गया है कि राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा जो जारी दिशा निर्देश है, उसके तहत वार्ड पार्षद का वोटिंग कंपार्टमेंटल जो उजले कलर का होगा और उस पर काले रंग से आ, वार्ड पार्षद और निर्वाचन आयोग का जो लोगो है वह इस पर डाला रहेगा। उसी तरह से उप मुख्य पार्षद का भी वोटिंग कंपार्टमेंटल कैसे बनाया जाना है उसके बारे में दिशा निर्देश दिया गया है। मुख्य पार्षद के बारे में भी दिशा निर्देश दिया गया है। इसी के साथ आपको बता दें कि वोटिंग कंपार्टमेंटल जो बनाने की प्रक्रिया है, पहले किसको रखा जाना है, तो सबसे पहले वार्ड पार्षद का रखा जाएगा, फिर उप मुख्य पार्षद का रखा जाएगा, फिर मुख्य पार्षद का रखा जाएगा। इन सीरियल को ध्यान में रखा जाना आवश्यक है। तो इसमें आपको इस पत्र में भी बताया गया है कि वोटिंग कंपार्टमेंटल का रंग कैसा होगा। वोटिंग कंपार्टमेंटल का रंग अलग अलग पद के अनुसार निम्नवत होगा। जैसे कि एक नंबर में वार्ड पार्षद का उजले रंग के कार्डबोर्ड पर पद का नाम काले रंग से अंकित रहेगा। उप मुख्य पार्षद का स्काई ब्लू रंग के कार्डबोर्ड पर पद का नाम काले रंग से अंकित रहेगा। मुख्य पार्षद का जो रहेगा पीला रंग के कार्डबोर्ड पर पद का नाम काला रंग से मुद्रित रहेगा। तो ये इस पत्र में इस साफ तौर से यह भी कहा गया है कि कार्डबोर्ड का रंग बाहर भीतर दोनों तरफ से उपरोक्त अंकित रंग का होगा तथा पद का नाम बाहर एवं भीतर बड़े अक्षरों में निर्धारित रंग में मुद्रित या अंकित होगा। सभी वोटिंग कंपार्टमेंट में पर राज्य निर्वाचन आयोग का नाम एवं लोगो अंकित किया जाएगा। और इस तरीके से उन्होंने जो सचिव हैं उन्होंने अनुरोध अनुरोध किया है कि उपयुक्त व्यवस्था के अनुसार वोटिंग कंपार्टमेंट की व्यवस्था सुनिश्चित कराया जाना है। मतदान केंद्र पर उपयुक्त बताई हुई विधि से स्थापित किया जाना है। और इसीलिए उन्होंने साफ तौर से यह निर्देश सभी विभागीय लोगों को भेज दिया गया है और इस पर नमूना भी अंकित जिस तरह से किया गया है उसी अनुसार वोटिंग कंपार्टमेंट को बनाया जाना है। तो इन सारी चीज़ों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। तो जो भी मतदान कर्मी हैं उन सभी लोगों को यह ध्यान दिया जाना आवश्यक है कि जो यह पत्र दिया गया है इसी के अनुसार आप लोग वोटिंग कंपार्टमेंट का स्थापना करें ताकि वोटिंग कराने में किसी तरह का दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़े। तो ये एक आवश्यक सूचना थी जो कि आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया। तो ये जो नगरपालिका चुनाव हो रही है ये महत्वपूर्ण, उससे संबंधित एक पत्र था जो कि जिसका पत्रांक तीन हज़ार आठ सौ पैंतालीस है और इस का जो दिनांक है तेरह सितंबर दो हज़ार बाईस को यह पत्र जारी किया गया है। तो इस पत्र का आप लोग इस पत्र को मेरे लिंक में जो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला गया है वहाँ से भी आप लोड कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय शिक्षक।